हेलो गाइस, ट्रेडिंग के अंदर पैसा बनता है, बनाना आना चाहिए, यानी कि अगर आप सीख कर अच्छे तरीके से प्रैक्टिस के साथ ट्रेडिंग में काम करते हो तो प्रॉफिट बनता है। आज हमने कुछ लाइव ट्रेड्स लिए हैं जिनके अंदर हमने आपको जो भी उसके अंदर प्रॉफिट या लॉस हुआ है वो मैं लाइव दिखाऊंगा आपको। ट्रेड चलता हुआ P&L क्या बन रहा है उसके अंदर, प्लस वो ट्रेड किस सिचुएशन में लिए, क्या स्ट्रेटजी के साथ लिए, क्या स्टॉप लॉस रखा, क्या टारगेट रखा, सब कुछ साथ में समझाता हुआ चलूंगा। बात इतनी सी है कि अगर सीख कर करते हो तो ये एक बिजनेस है, बिना सीखे सिर्फ लालच में करते हो तो एक सट्टा है। डजेंट मैटर कि आपका अकाउंट साइजिंग क्या है, बड़ा अकाउंट साइज है तो ऑब्वियसली बड़े प्रॉफिट बनेंगे, छोटा अकाउंट साइज है तो अकाउंट के अकॉर्डिंग प्रॉफिट बनेंगे। ठीक है, तो चलिए फटाफट से ट्रेड देख लेते हैं। तो गाइज आज मार्केट ने सबसे पहले क्या किया, गैप डाउन देकर यहां पर हमें दो बड़ी बड़ी रेड कैंडल्स दी। हमने क्या किया, जैसे ही ये स्विंग किया हमने यहां पर एक सपोर्ट को आइडेंटिफाई कर लिया, प्लस इसके बाद जैसे ही रेड कैंडल आने पर ये स्विंग बना, इस स्विंग पर हमने एक रेसिस्टेंस आइडेंटिफाई कर लिया कि यहां से दोबारा इसको ब्रेक करेगा, we will go for the call side, otherwise put side. यहां पर इस ग्रीन कैंडल को ब्रेक किया, ऑब्वियसली हम इसके बाद एक रिट्रेसमेंट का वेट करेंगे, हाई प्राइस के ऊपर नहीं लेंगे। इस कैंडल पे हमने 285 की लिमिट के साथ bank nifty के अंदर 43,800 यानी कि 43,800 का सी 285 की लिमिट प्राइस पर हमने एंटर कर दिया। अब देखते हैं ये कब एग्जीक्यूट होता है। हालांकि इस कैंडल में बार बार ऐसे ना विक दिख रही थी हमें, नीचे रिट्रेसमेंट काइंड ऑफ चीज हो रही थी, लेकिन थोड़ा सा ही रिस्की होता जा रहा था। यहां पर देखोगे तो हमने 285 का लगा रखा है, इसके जस्ट बाद थोड़ा सा यहां पर हमने थोड़ा इसको स्विच करने की कोशिश की, लेकिन इतने में हमारा ट्रेड ऑलमोस्ट एग्जीक्यूट यहां पर हो गया 285 पर। ये कैंडल थोड़ी विक दे रही थी, ऊपर जा रही थी, लेकिन ये धीरे धीरे नीचे ही आ रही थी। हमारा ट्रेड तो एग्जीक्यूट हो गया था, बट किस्मत हमारी अच्छी थी कि हमारा जो कॉल साइड का प्रीमियम था वो डाउन नहीं हो रहा था, इवन थोड़ा थोड़ा ऊपर ही जा रहा था। ये कैंडल लगातार नीचे की तरफ आ रही थी। On that situation obviously trade fail भी हो सकता है, बट किस्मत की वजह से हमारा, या कह दो कि प्रीमियम की इसकी इस स्ट्राइक प्राइस की आईवी अच्छी होने की वजह से हमारा जो प्रीमियम है वो हमारे कॉस्ट के आसपास स्टैटिक रहा, 285 के आसपास ही झूलता रहा। ये कैंडल ऑलमोस्ट नीचे इस कैंडल को भी कंप्लीट एंगल्फ करके थोड़ा मॉर्निंग स्टार का, सॉरी इवनिंग स्टार जैसी पोजीशन बनाकर यहाँ क्लोज करने वाली थी। वो तो ठीक है, हमारा प्रीमियम अच्छा था। यहाँ पर हमने एक रोबो ऑर्डर की तरह इसको ले रखा था, ठीक है, ज्यादा हमारा स्टॉप लॉस नहीं था, 267 पे स्टॉप लॉस था। यहीं पर अगर प्रीमियम सही चलते तो हमारा एग्जीक्यूट हो जाता। हमने क्या किया, यहाँ पर प्रीमियम हमारे जो स्टॉप लॉस को थोड़ा सा और श्रिंक कर दिया, 270 कर दिया, क्योंकि यहाँ कभी भी हमारा स्टॉप लॉस खाना होता तो एक साथ ही खा जाती। हमने स्टॉप लॉस श्रिंक किया, उसके बाद हम वापस से हमने देखा हमारे कैंडल के अंदर ये कैंडल क्लोज हो रही थी, तो हमने यहाँ पर प्राइस के इवन ये कैंडल आप देखोगे ना तो रेड होते हुए भी हमारा प्रीमियम बढ़ रहा था, बट ऐसा होना नहीं चाहिए था, बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए था। यहाँ पर ये चीजें ऐसे ही चलती रही थोड़ी देर के लिए, यहाँ पर प्रीमियम कॉस्ट के आसपास भटकता रहा, लेकिन जैसे ही कैंडल ये नीचे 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 आती रही, यहाँ पर ये कंप्लीट नीचे आती रही, तो थोड़ा थोड़ा प्रीमियम श्रिंक होने लग गया और ये ऑलमोस्ट क्लोज भी थी। मैं सिर्फ इसके क्लोज का वेट कर रहा था कि बाई चांस विक दे दिया तो हमारा प्रीमियम स्पाइक के साथ 295 300 के आसपास भी हमें एक साथ दिख सकता है अगर इसने एक विक के साथ स्पाइक कर लिया। इसलिए मैं इसके अंदर होल्ड करके बैठा था।
इवन मैं ऐसी चीज़ पर निकल जाता हूँ बट स्टिल मैंने देखा कि यार जब तक कैंडल क्लोज नहीं करती तब तक वेट करते हैं। कैंडल क्लोज होने के बाद आई वाज टोटली लाइक कि इसके अंदर से निकलना पड़ेगा बिकॉज़ ट्रेड फेल हो चुका है। बट वो तो किस्मत अच्छी है कि हमारा प्रीमियम श्रिंक नहीं हुआ, इवन, इवन प्रीमियम हमारा कॉस्ट से ऊपर ही चल रहा है। अगर रेगुलर प्रीमियम के अकॉर्डिंग देखा जाए तो यहाँ पर हमारा प्रीमियम कम से कम 10-12 पॉइंट के आसपास नीचे हो सकता था, बट हम यहाँ पर बचे रहे बिकॉज कि हमारा प्रीमियम स्ट्रॉन्ग खड़ा था आज। तो यहाँ पर ये थोड़ा सा हमें लॉस देना शुरू कर दिया था, 281, 280 के आसपास ये आ गया था। ऑन दैट टाइम मेरा सीधा सा फंडा था कि ट्रेड कैंसिल हो चुका है, हम क्यों स्टॉप लॉस तक वेट करें। तो ये हमारा टारगेट 286 पर करने के बाद हमारा ये 286 में निकलकर हमें सी टू सी यानी कि कॉस्ट टू कॉस्ट पे हमने ये ट्रेड को निकाल दिया, भले ही बाद में कितना भी जाए। तो इस तरीके से जब नेगेटिव साइड में जब आपको ट्रेड दिखने लग जाता है तो जरूरी नहीं है उस ट्रेड में बैठे रहो और उसका स्टॉप लॉस का ही वेट करो, कॉस्ट के जितना पास हो निकलने की कोशिश करो। मैं बहुत बार बोलता हूं कि जब लेने के बाद से आपका जो ट्रेड है वो कॉस्ट के नीचे, कॉस्ट के आसपास भटकने लगे, काफी टाइम तक नेगेटिव होने लगे, निकल जाओ उसमें से। अब कॉस्ट का लॉस देने से क्या फायदा है? ऐसे जैसे कि हमने कॉस्ट के आसपास निकले, अब चलते हैं नेक्स्ट ट्रेड पे। तो एक बजे के आसपास जब इस कैंडल ने इस जोन को ब्रेक किया, प्लस जो 20 EMA चल रहा था उसको ब्रेक किया, तो यहां पर बार बार रिटेस्ट आया। इस रिटेस्ट में हम नहीं घुस पाए, लेकिन जब इसने ये रिटेस्ट करने आया तो यहां कहीं इस कैंडल पर, एक बजे की कैंडल पर हमने लगा कर रखा था। तो 170 पे हमने हमारी लिमिट लगाई थी, 175 इस टाइम रेट चल रहा था, 175 70 के आसपास हमने यहाँ पर इस जगह पर लिमिट लगा दी थी कि ऑलमोस्ट वन इस कैंडल के अंदर ही कि इस बार रिजेक्शन लेगा तो हम इस ट्रेड को लेंगे। हमने 170 पे इस ट्रेड की लिमिट लगा के रखी और 176 के आसपास चल रहा था ऑलमोस्ट। देखते हैं ये कब एग्जीक्यूट होता है, दिखाता हूं आपको। तो एक बार के लिए हमारा यहाँ एग्जीक्यूट ना होने पर, इस कैंडल पे एक बार एग्जीक्यूट ना होने पर हमने इस कैंडल के लिए ट्राई किया। अगेन प्राइस यहाँ पर एक बार जाने के बाद एक 180 पे चला गया था। हमने फिर हमारा जो लिमिट प्राइस है वो थोड़ा सा श्रिंक किया हमने, क्योंकि इस प्राइस में थोड़ा सा और डाउन जा सकता था। 168 हमने हमारा लिमिट प्राइस लगाया कि इस बार 168 पर यहाँ पर एग्जीक्यूट हो जाना चाहिए, क्योंकि एक अच्छा जोन था। 168 पे हमने लिमिट प्राइस लगाया, छोटा सा स्टॉप लॉस लिया था इसके अंदर हमने, बहुत ही छोटा सा भी दिखा दूं आपको। देखते हैं अभी ये कब तक एग्जीक्यूट होता है। इस कैंडल पे अभी चल रहे हैं हम, ये एक बज के जो पांच मिनट के बाद जो कैंडल आती है, एक बजकर पांच मिनट वाली कैंडल के अंदर हम हैं। यहाँ पर हमने इस कैंडल के अंदर ये एग्जीक्यूट हुआ। ये स्टॉप लॉस थोड़ा सा मेरा गलत लग गया था, यहाँ पर मिस्टेक हो गई थी, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, स्टॉप लॉस छोटा सा ही था। मैं दिखा दूं आपको दोबारा से जब रिकरेक्ट किया मैंने तो ये 168 पर हमारा एग्जीक्यूट हुआ। एलटीपी 160 चल रहा है, चार लोट थे इसके अंदर, तो हमारे चार लोटों का कुछ इस तरीके से 170 के आसपास प्रॉफिट चल रहा था। आगे ये धीरे धीरे रन करता रहा। इसके बाद मैंने जो अपने एसएल्स हैं उनको भी मॉडिफाई किया, मैं दिखाऊंगा आपको इसके अंदर कितना प्रॉफिट चलता है। हालांकि इस कैंडल के अंदर हमें अच्छा खासा प्रॉफिट मिला, लेकिन एक कंडीशन थी, आपको मैं दिखाऊं थोड़ा सा। यहाँ पर हमारे पास एक और जोन था जिसकी वजह से हम इसको ज़्यादा देर तक होल्ड नहीं करेंगे।
टू टू फोर्टी के आसपास, ठीक है, चार पॉइंट अच्छा खासा तो नहीं, चार पॉइंट के आसपास प्रॉफिट चल रहा था। देखते हैं इसमें कितना प्रॉफिट हम ले लेते हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इसके अंदर हमने 155 का एसएल लगा रखा था, 198 का टारगेट लगा रखा था। हमारा अगर एसएल हिट होता तो सिर्फ और सिर्फ तेरह चौदह पॉइंट हमारे जाते हैं, लेकिन हमें टारगेट मिलता तो आराम से हमें अट्ठाईस तीस पॉइंट के आसपास मिलते, तीस पॉइंट के आसपास हमें टारगेट मिलता। पंद्रह तेरह पॉइंट के आसपास में थर्टी पॉइंट्स का टारगेट रख रहे हैं हम, ऑलमोस्ट वन इस टू टू के आसपास देख रहे हैं। ये लॉट थोड़ा तीन लॉट अलग से एक तरीके से एग्जीक्यूट होते हैं और एक लॉट का प्राइस अलग से एग्जीक्यूट हुआ था, यहाँ मल्टी अलग तरीके से दिखाने लग गया था रोबो ऑर्डर में, इसलिए आप थोड़ा कंफ्यूज मत हो जाना यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा ठीक ठीक प्रॉफिट चल रहा है, लगभग 940, 940 के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। हमने एक लोट इसके अंदर से निकाल लिया था 180 के अंदर, हमारे तीन लोट पेंडिंग पड़े थे जिसे हम 186 के आसपास निकालने के सोच रहे थे। 185 के आसपास प्राइस निकल रहा चल रहा है, तो अभी 186 के आसपास ही हमारा एग्जीक्यूट हो जाएगा। 186 पे एग्जीक्यूट करने का रीजन ये था क्योंकि इसके अंदर नीचे से एक सपोर्ट जोन था और बार बार प्राइस यहाँ रुक रहा था इसकी स्ट्राइक प्राइस के अंदर, और ये यहाँ पर हमारी पोजीशंस कट गई। तो हमने यहाँ पर आज इस अकाउंट के अंदर दो ट्रेड लिए, थाउजेंड रुपीज हमने बुक किए। तो हमने यहाँ पर आज छोटी सी कैपिटल दस से बारह हजार की कैपिटल का यूज करते हैं। हमारी पहली पहली जो ट्रेड था हमारा जो तीन लोट वाला था उसके अंदर हमने नॉर्मल बारह हजार के आसपास का प्राइस यूज किया, कैपिटल यूज करी। और जो दूसरा हमारा चार लोट वाला ट्रेड था उसके अंदर हमने दस हजार के आसपास की कैपिटल यूज करी। तो हमने आठ से दस परसेंट का प्रॉफिट यहां पर कमाया कैपिटल के ऊपर जितनी हमने यूज करी, तो इट्स अ गुड थिंग। पहला वाला जो ट्रेड था उसको हमने जब हमें पोटेंशियल नहीं दिखा उसको हमने कॉस्ट टू कॉस्ट निकाला, तो थोड़े से रूल्स जरूरी है, पैसा बनता है।